अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to Punjab Technical and Science Academy, Mathematics Science group ninth class, chapter number one, exercise number one point three आज हमने स्टार्ट करनी है। तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं, exercise number one point three. ठीक है, हमारे पास क्वेश्चन है इसमें कि हमने चेक करना है कि कौन से कॉलम एक दूसरे से जमी खासियत रखते हैं, यानी आपस में जमा हो सकते हैं। ठीक है, तो ये उस सूरत में पॉसिबल होता है स्टूडेंट जब इनके ऑर्डर सेम हो। ठीक है, जब ऑर्डर सेम होंगे तो ये आपस में जमा हो सकते हैं। अब देखें, सबसे पहले ए, ये हमारे पास है two one minus one and three. ठीक है, और इसको लिख लेते हैं इस तरह से, ठीक है, ताकि आपको आसानी से एक्सप्लेन कर सकूँ। और बी हमारे पास जो है ये है थ्री वन, ठीक है, एंड सी हमारे पास जो है one zero two minus one one and minus two. ठीक है, और इसके साथ ही हमारे पास जो है डी, डी हमारे पास है two plus one and three. ठीक है, और ई हमारे पास जो है मैट्रिक्स वो है one zero one and two. ठीक है, और एफ जो है हमारे पास वो है three two one plus one minus four three plus two and two plus one. ठीक है, अब स्टूडेंट आपको बताता हूँ कि इनमें जमी खासियत, ठीक है, एडिशन प्रॉपर्टीज़ जो है, जमी खासियत जो है, ठीक है, एडिशन प्रॉपर्टीज़, ठीक है, ये क्या होती है कि अगर हम देखें कि इसके अंदर के इनमें जमा आपस में करने की सलाहियत किन किन में है। देखें, इनके ऑर्डर सेम होंगे तो उनको हम आसानी से जमा कर सकते हैं। देखें, इसमें चार अदद नंबर्स हैं और इसमें कितने हैं, दो, में दो रोज़ दो कॉलम इसका ऑर्डर, और इसमें तीन, दो रोज़ और एक कॉलम, इनके ऑर्डर सेम नहीं है तो ये आपस में जमा नहीं हो सकते। अब देखिए जो आपस में जमा होने वाले हैं उनको मैं थोड़ा सा मार्क करता हूँ। देखें, पहले तो ये है कि ए जो है वो ई से जमा हो सकता है। ठीक है, ये देखें, because क्योंकि दोनों के ऑर्डर सेम है। ठीक है, और बी जो है वो डी से ऐड हो सकता है क्योंकि इसमें भी इनके ऑर्डर भी सेम है। देखिए, इसमें दो रो दो कॉलम, इसमें भी दो रो दो कॉलम, तो ये है हमारा ई और ए, कौन कौन सा है, ए एंड ई, ये आपस में खासियत रखते हैं। ठीक है, नंबर एक। नंबर टू, यहाँ पर देखें बी में एक कॉलम दो रोज, दो रोज एक कॉलम, दो रोज एक कॉलम, और तो किसी में नहीं है ना, तो बी डी के साथ लिंक रखता है, बी और डी आपस में ऐड होने की सलाहियत रखते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें कितनी है, दो तीन रोज़ दो कॉलम, तो यहाँ भी तीन रोज़ दो कॉलम, किसी और में नहीं है। तो सी और एफ आपस में जो है वो एडिशन प्रॉपर्टीज़ में आते हैं, जमी खासियत रखते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा सी एंड एफ। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। तो चलिए अब इसका जो है ये क्वेश्चन नंबर था वन, ठीक है। हमने अभी जो किया है ये वन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन था। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ये थी एडिशन प्रॉपर्टीज़। तो अब हम करेंगे exercise number one point three का क्वेश्चन नंबर टू। तो चलिए लिखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, क्वेश्चन दिया गया है कि हमने इसके जमी माकूस निकालने हैं, ठीक है। जमी माकूस में क्या होता है स्टूडेंट्स के जो हमारे जिसे हम एडिटिव इनवर्स भी कहते हैं, ठीक है। जमी माकूस में हम जितने भी हमारे पॉजिटिव नंबर्स होंगे उनको नेगेटिव कर देंगे और नेगेटिव को पॉजिटिव कर देंगे, ठीक है। ये होती है हमारी एडिटिव, ठीक है, इनवर्स, ठीक हो गया। बहुत ही सिंपल मेथड है ये भी। चलिए करते हैं इसका। इसमें पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ, यहाँ पर मैट्रिक्स लिखते हूँ। ए मेरे पास है two four minus two and one, ठीक हो गया। इसके साथ ही मैट्रिक्स बी वो दिया गया है यहाँ पर वन जीरो माइनस वन, ठीक है, and also the two minus one three, और इसके साथ ही है थ्री माइनस टू और वन, ठीक हो गया। और जो मैट्रिक्स सी है वो हमारे पास है यहाँ पर फोर और माइनस टू, ठीक है। और मैट्रिक्स डी वो दिया गया है हमें, <clears throat> ये देखें जी यहाँ पर है one zero minus three minus two and two और वन, ठीक है। और मैट्रिक्स ई भी है, वो हमें हमारे पास क्या दिया गया है जी one zero zero and one, ठीक है। और मैट्रिक्स एफ, ये टोटल हमारे पास मैट्रिक्स हैं इस क्वेश्चन नंबर टू में। स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, वन एंड माइनस वन हो और स्क्वायर रूट टू, ठीक हो गया स्टूडेंट्स। ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर टू में जिनके हमने जमी माकूस निकालने हैं, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं और सिंपल सा मेथड है। सबसे पहले ये जो हमें दिए गए क्वेश्चंस हैं इनके हमने नेगेटिव निकालने हैं। तो देखिए माइनस ए निकालेंगे तो क्या होगा, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव हो जाएगा, बाकी क्या हो जाएंगे नेगेटिव। तो देखिए minus two minus four two and minus one, ठीक हो गया। इसी तरह बी नेगेटिव, बी जो हमने एडिटिव इनवर्स निकालना है तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस वन जीरो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, one minus two one and minus three, ठीक है, minus three two and minus one, ठीक हो गया। अब इसी तरह से सी में देखें आप नेगेटिव निकालना है हमने तो आ जाएगा माइनस फोर एंड टू, ठीक हो गया। अब डी में देखते हैं जी negative additive inverse minus one zero three two minus two and minus one, ठीक हो गया स्टूडेंट। अब ई में देखते हैं जी, ये देखें वन माइनस में वन, जीरो जीरो ही रहेगा, जीरो माइनस वन, ठीक हो गया। और माइनस एफ भी निकाल लेते हैं। देखिए ये हमारे पास बनेगा यहाँ पर negative square root three, negative one, one and negative square root two, ठीक हो गया। चलिए स्टूडेंट इनके आंसर्स भी एक बार देख के अपने क्वेश्चन को टैली कर लेते हैं कि हमारे आंसर्स ठीक हैं। तो exercise number one point three, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू। तो देखें माइनस टू माइनस, आप समझ गए होंगे इसको, ठीक है, कि जितने भी हमारे पॉजिटिव थे उनको हमने नेगेटिव कर दिया और नेगेटिव को पॉजिटिव कर दिया। स्टूडेंट उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलती रहें। तो मिलेंगे एक नई लेक्चर के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।